राश्ट्र भक्त देज भक्त होने का मतलब आजकल कुछ और हो गया और इसको समझना diferentes हामारे ईसे लोगों के लिए तो यह समझे बिलकुल पर रहे इसकी परिवासा क्या है इसको समझना भी भूगशना मुश्किला पहलें परिवास क्या है राश्ट्र भक्त होना परिभास है बिलकूल बदल गया है जिस तरह is anh देख रहे हैं तो ता 01 ते पहोत बढ़े देख भकते तो हम उनके साथ हो लाहें जो बहर के हो एर देश के से नेटा जिनने हम परफ़ पसंद नहीं करते हैं अगर ऐसी देश भक्ति है तो मेरी समझ में यह देश भक्ति तो परकुल नहीं है और ना हमारी जैसे लोग को समझ में आती है नमस्कार स्वाथ आपका मेरी चैनल नंदने शेव हैं मैं हूं नंदने देश भक्ति होने का मतलब क्या है अपने देश के प्रतिसमवर पे थोना हमारे देश पे खिलाब कोई ना बोले घर देश के अंदर राजनीत एक अलग चीज है हमारे घर के अंदर लड़ाई जगडा सुल जाएंगे भी हम लड़ाई भी फिर लड़ाईंगे लड़ाई योद भी होगा अलग हमारे देश के खिलाब कोई भी बोले घर हमारे ठैसको अमूझतो जो अबैंगे कम से कि नेटाओं के खिलाब बोले यह घर आ गर कोशाय है जिसे कहते हैं अबन एस भखति होना इस इस तरह से आजकल मैं देख रही हूं राष्ट पती अबरिखा के पूर राष्ट रहे थी आत्मकथा लिखी है वह उस पर हमारे यहां के बहुत ज्यादा जो अपने आपको राष्ट्रबादी कहते हैं देजभक्त कहते हैं वह बहुत खुज हो रहे हैं कि ओबामा ने राहूल गादी के बारे में इतना कुछ लिखा है उन्हें यह नहीं पता कि अगर हम यही यही वह चीजें हैं यही वह विचारधारा है जिसने हमारे देश को गुलाम बनाया है कई दफे हमने गुलामी का दंस बरदास जहला है हमारे पूर्वजू ने अपने जान दिया हमें आज आदी की सांति लाने के लिए आज हम क्या कर रहे हैं मैं मानते हूं रहूल गादी नहीं पसंद है किसी हम भी नहीं पसंद करते हैं लेकिन इसका मतलब यह थोड़ी कि हम बाहर वाले को आकर उन पर कुछ भी बोलने का अधिकार उन्हें हम देदेंगे क किसी ने कोई कड़ी पर्तिगिरिया नहीं दी ओबामा अपरिका के राष्टपतिय महा सकती है बहुत बड़ी सक्सियत है लेकिन उन्होंने अपनी सोच को काफी छोटा कर दिया मैं यह कहूंगे और उन्होंने वह इस बात को दूसरी तरह से भी कर सकते हैं लिख सकते थे औ हमारे देश के नेताओं को यह बात पता होने चाहिए कि हमारे देश जब जब गुलाम हुआ है इत्यास उठाके देख लो वजह यही रही है अगर आप किसी को अंगुली पकड़ने देदो ना वो फिर हाथ पकड़के पूरा तुम्हारे तुम्हें खीची लेगा यही रह है गुलाम होने का कि आस्तम जित्रे देफे गुलाम रहे जब भी हमारे देश मुसिबत हुआ है वजह यही रही है आजकर हम देख रहे हैं तुटर पर भूट लोग आपने आपको जो राष्ट भक्त कहते हैं वह बहुत खुश हो रहे हैं अलग अलग तरह से लोगों ने लौक चाहोंगे जो लोग इस तरह से खुश है वह कम सकम दिली के मुख्य मंतरी अरविंत केजिवाल से खुश है जब दिली के चुनाओ जब लोक सभा चुनाओ हो रहे थे तब पाकिस्तान के जो कोई नेता है उन्होंने हमारे पड़ान मंतरी के बारे में कुछ गलत बोल अभिता कशला है कि हमारे अदिकार को हमें तरफ में यह कुछ भी है और गुश सोवाल पूछान मोगारी कि नो को पर जाओता लगी कि वह बहुत लोगूं को में कि इनी में घर्थ जाओ आ झाहिए ہान पर जाहिक है सब्सक्राइब औरें बहुत लोग अए भी बोऑना कि प्रता ऌसा मात राजनीत करूं समार्ञानी संवारजणी को आ कंपम नहीं होने दे रहे तुर्यप घर के अंदर हो रही है हो रही है को जीता कोई किस सही हुआ कि इसको नहीं मिली वह एक अलग मुद्धा लेकिन हमने जब भी भारवाले को मुखा दिया हमारे देश गुलाम हुआ है और एक टूटर याग के इनका कहना है कि धनीबाद बराक उबामाजी पपू को अंतराष्टी पपू घोजट करने के लिए इन्हें पता होना चीह है कि कि राखुल गाति हमारे देश के नेता है इस्से पहले हमारे देश के नागरी हमारे देश के किसी बीनागरी पर अगर कोई बाहर का हमला करेगा क्या हमें उस्परदास करना चीह है पुस्पेंद्र कुल्ठेष्टा यह इनका कहना है चम्चे बराक उबामा पर ऐफायर तो ऐसे करें जैसे हो अमरीका का एक्स परजीरेंट नहीं रिपब्लिक भारत का पत्रकार आणाउगो स्वामी हो अनुपम खेर जी काफी बड़ी सेक्सियत हैं बॉलीगुर में अच्छा खाजा उनका नाम है वो कहते हैं अभी तो बराक उबामा की एक किताब की चर्चा है सोचो जब डॉनल्ड ट्राम अपनी किताब लिखेगा तो तब कांग्रेस पाल्टी का क्या हार होगा एक और कई यूजर्स ने ये लिखाय कि बराक उबामा ने अपनी आत्म कथा लिखिया ये कांग्रेस पाल्टी की पोस्ट मॉटम रिपोर्ड बनाई हैं इस तरह कि मांस कि मोधीजी हो एक पालो बाजपा को बीखियो की तो इनतरी कि मोधी जी हमारे दश के प्रद्वासम अजया कर देशका ने खुष्ट ऑनी चनला को हमारा ादिकार बाद्र आ लिखेश़ हम लिखिया कि अनको तो इसी का अदिकार आदोれた हमने तोज्यांगे और यहारिधा यहीं में इन राष्ट्र भक्तु से वो बड़े बड़े अपने नाम के आगे लगाये रखते हैं राष्ट्र भक्त देश भक्त पतानी सनातन धर्मी सनातन धर्म कभी यह नहीं सिखाता देश भक्त कभी यह नहीं सिखाता जो देश भक्त होते हैं वो कभी इस तरह की धारा को विचार दारा को बढ़ाओ नहीं देते कम से कम नमरता बिनमरता के साथ सी सही राष्टपती ओबामा को इस हद तक मजबूर कर देते कि वह अपनी इस लाइन को बदलने पर मजबूर हो जाते बहुत सारी लोगों ने मुझे कहा कि तुम कॉंग्रेसyy हो साय और किसी मुझे यह भी ख़ए yeah can you तुम्हें गधे को घोड़ा बनाने तो मालो हमें क्या किसी ने मुझे यह भी बोला कि हम उसे अपने देश के नागरी नहीं मानते यह बहुत अफ्सोस की बात है इतने साल उन्होंने हमारे देश मेराज के निश्ची तुम से सोन्या गादी बहार से आई हैं पर उन्होंने च अपने इस तरह के जाएगी तो आपकी सोच जायेगी है वो बहर से आई है हमारे देश की यह साधी करके अगर लड़कें जहां आती हो नहीं क्यों होती है राजनितिक विचार दारा अलग होती हैं लेकिन इस तरह के विचार धार को बढ़ा हो देना और उसके बाद आप ल बदलने के लिए मजबूर कर देते हैं वह जो भी है रहुल गादी वह पपू है वह बुद्धी हिन है वह कुछ भी है वह हमारे देश का पहले तो नागरिक है फिर इस देश का कॉरेस पाल्टिक पूर्ष अधक्स है वह यहां के सांसद है वह हमारे देश के हैं सबसे बड़ पकड़ने दी तो हाथ पकड़ा और तभी हमारा देश गुलाम हमने कितने दफे गुलामी कद्धान से जेला इत्यास उठा के देख लो इसी बीचांट धारा की वह जैसे बाहर अलोंने हमारे इसी कमजोरी को पकड़ा इन्हें समझ आनी चीह जो आपने आपको राष्ट्र किसी मैं किस पार्टी को पसंद करती हूं नहीं करती हूं मेरी ब्यक्ति का चोईस है लेकिन कोई बाहर का आके हमारे देश के जिस पार्टी को हम पसंद नहीं करते हैं जिन लोग को हम पसंद नहीं कर देंगे क्या हम उनको उल्टा सीधा बोलने देंगे या उनको उनको उन लोगवों उस पे इनकी मान सिक्टा पर और इनकी सोच पी यह विचार धारा जब जब हमारी कमजोर पर्णी थे सीफ मैं यहीं कहना चाहूंगी फिर भी अभी वीकिर अर्मिंद केजवाल जिसेसी को जिन्हों ने इतनी खुब तुरुती से जुन का जवाब दिया और लोगों ने उनको कहा कि स्मार्ट राजनीति करते हैं वह जो भी करते हैं अपने देश के अंदर करते हैं उन्होंने अपने प्रधान मंद्री का अपमान बर्दास्त नहीं किया यहीं तुम्हारा भी होना चीज़ता अगर तुम आपने आपको राश्र भक्ते देश भक्ते कहते हैं तो आप पी नम्रता पूरक सही या अग्रमता दिखा के ही सही बराक उबामा को अपनी आत्म कथा के अंदर उस ला प्रवारा भी समझता लेकिन जिस तरह से उन्होंने सीधे सीधिक बेक्तिक अतरूप से हमारे देश के नेता को आप अपने सब्दूं से मतलब आकरमन के है वह बहुत गलत है मेरी साब से बहुत गलत है और उन लोगों को कम से जो लोग अपने आपको देश भक्ते क्या होती है कल को हमारे देश फिर से अगर किसी मुसिबत मा पड़ा इसी इसी बिरोधी विचारधारा की वज़े से इसी तरह की जो विचारधारा है इसकी वज़े से किसी बाहरवाली को हमारे देश पर आकरमन करने का किसी भी तरह का टिपढ़ने करने का अधिकार नहीं ह मेजर विचारों से इतफ़ाग रखते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो उसके जनकरी के लिए गंटेब